क्या आप समय आने पर यीशु का इनकार कर देते हैं या उसके लिए खड़े होते हैं? पिछले क्लास में हमने पढ़ा था कि महायाजकों और लोगों के पुरनियों की ओर से बड़ी भीड़ तलवारें और लाठियाँ लिए हुए आई और यीशु को पकड़ लिया। अब यहाँ लिखा है कि वे यीशु को कायफा नाम महायाजक के पास ले गए, लेकिन यूहन्ना 18 12 से 13 के आधार पर पहले वे यीशु को हन्ना महायाजक के पास ले गए, जो पूर्व महायाजक था और हन्ना कायफा का ससुर भी था। पुराने नियम की व्यवस्था के आधार पर महायाजक का पद उसकी मृत्यु तक चलता था, लेकिन जब इज़राइल रोमी साम्राज्य के अधीन आ गया तो उन्होंने महायाजक के पद की नियुक्ति को अपने नियंत्रण में ले लिया ताकि महायाजक उनकी नीतियों में सहयोग करे, उनकी पॉलिसीज में। हन्ना और कायफा दोनों सदूकी थे, इसलिए वे पुनरुत्थान और आत्मा में विश्वास नहीं करते थे। वे केवल बाइबल की पहली पाँच पुस्तकों को ही मानते थे जो मूसा ने लिखी थी। तो पहले यीशु को हन्ना के सामने पेश किया गया, जहाँ हन्ना ने उससे कुछ सवाल जवाब किया। दरअसल ये एक रणनीति थी जिससे कायफा महायाजक को थोड़ा समय मिल जाए यहूदियों की महासभा इकट्ठा करने का, जिसको सैनहेड्रिन कहा जाता था, जो यहूदियों की सबसे शक्तिशाली धार्मिक और राजनैतिक सभा थी। तो कुछ समय हन्ना के यहाँ जाँच पड़ताल करने के बाद वे यीशु को कायफा महायाजक के पास ले गए। सत्तावन। और यीशु के पकड़ने वाले उसको कायफा नाम महायाजक के पास ले गए, जहाँ शास्त्री और पुरनिये इकट्ठे हुए थे। बजाय अगले दिन उजाले में मंदिर में इकट्ठे होने के, वे रात को ही कायफा के आँगन में इकट्ठे हुए ताकि यीशु को सबसे पहले ही मरवा दिया जाए, मतलब 24 घंटे के अंदर अंदर। इसलिए वे बहुत जल्दी में थे। और पतरस दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आँगन तक गया और भीतर जाकर अंत देखने को प्यादों के साथ बैठ गया। मतलब कि क्या करने वाले हैं वो यीशु के साथ। पतरस को अपनी जान का डर था, इसलिए बाकी शिष्यों की तरह पतरस भी गतसमनी में यीशु को छोड़कर भाग गया था, लेकिन वो दूर से भीड़ के पीछे पीछे चलता हुआ महायाजक के आँगन तक गया ताकि देख सके कि वे यीशु के साथ क्या करते हैं। महायाजक और सारी महासभा यीशु को मार डालने के लिए उसके विरोध में झूठी गवाही की खोज में थे।
रोमी सरकार यहूदियों की धार्मिक गतिविधियों में इतना हस्तक्षेप नहीं करती थी, इसलिए महायाजकों और पुरनियों को रोमी सरकार द्वारा अधिकार दिए गए थे कि वे अपने धार्मिक कार्यों से संबंधित विवादों को खुद ही निपटा लें, लेकिन किसी को मृत्युदंड देने का अधिकार उन्हें नहीं था। वो अधिकार तो केवल रोमी सरकार के पास ही था, जैसा यूहन्ना अठारह इकतीस में लिखा है। इसीलिए यह आवश्यक था कि यहूदियों की महासभा यीशु के विरुद्ध कोई झूठा केस तैयार करके उसे रोमी सरकार द्वारा मृत्युदंड दिलवा सके। इस कार्य के लिए यहूदा इस्करियोती उनके काम का आदमी हो सकता था, लेकिन वो कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। इसीलिए अन्य झूठे गवाहों की खोज की गई जो यीशु के विरुद्ध कोई झूठी गवाही दे सके, क्योंकि सच्ची गवाही के आधार पर तो यीशु में कोई खोट निकलेगा नहीं। साठ। परंतु बहुत से झूठे गवाहों के आने पर भी ना पाई। अंत में दो जनों ने आकर कहा कि उसने कहा है, यानी यीशु ने, कि मैं परमेश्वर के मंदिर को ढा सकता हूं और उसे तीन दिन में बना सकता हूं। मंदिर के विरोध में बोलना गंभीर विषय था, जैसा प्रेरितों के छह बारह से चौदह में लिखा है। अगर आप ये संदेश पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसे हमारे website Hindi Bible study dot com पर देख सकते हैं। यह वीडियो हमारे सितंबर के वीडियोस में अपलोड किया हुआ है, तो जिनके पैकेज में भी सितंबर का महीना शामिल है उनको ये वीडियो उनके माय अकाउंट में सितंबर के वीडियोस में मिल जाएगा। अगर आप हमारे वीडियो फोन पर देख रहे हैं तो अच्छी स्पीड के लिए कृपया गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर इस्तेमाल करें। तो इनको डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर में जाएं और ऊपर गूगल क्रोम टाइप करें, फिर आप गूगल क्रोम ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये एकदम फ्री है। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स टाइप करें, फिर आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर पर क्लिक करें और उसे इंस्टॉल करें। ये भी एकदम फ्री है। इसके बाद आप गूगल क्रोम ब्राउजर को क्लिक करके उसे खोलें और उसमें Hindi Bible study dot com type करें, मतलब पूरा Hindi Bible study dot com एक साथ बिना किसी गैप के। तब हमारा वेबसाइट गूगल क्रोम में खुल जाएगा और आपके वीडियोस अच्छे से चलेंगे। इसी तरह आप मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर भी क्लिक कर सकते हैं और उसमें भी बिना गैप के Hindi Bible study dot com type कर सकते हैं। उसमें भी हमारे वीडियोस बिल्कुल आराम से चलेंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो बेहतर स्पीड के लिए आप वीडियो के नीचे बने प्ले बार पर सेटिंग्स का चिन्ह दबाकर 240p 240p select कर सकते हैं, जिससे आपका बहुत ही कम डेटा खर्च होगा।
240 सेलेक्ट करने के बाद आप वीडियो के बाहर कहीं भी क्लिक कर दीजिए, फिर वीडियो को पीछे ले जाकर शुरू से देखिए। अगर आप हमारे WEBSITE के विषय में जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो आप YouTube पर हमारा संदेश देख सकते हैं, जिसका शीर्षक है एक विशेष सूचना, हमारी मिनिस्ट्री का अगला चरण, second phase of our ministry. उसका लिंक इस वीडियो के नीचे दिया हुआ है।